Welcome to ABC Kampus. आज हम Business Law में जो टॉपिक है Performance of Contract I, उसमें पास्ट एग्ज़ाम के जो MCQs हैं वो Spring 2022 की अटैम्प्ट तक के कवर करेंगे। तो इसमें हमारे पास तीन MCQs हैं, एक Spring 2021 की अटैम्प्ट से, फिर जो मॉडल पेपर है उसमें बड़ा सिमिलर नेचर का क्वेश्चन है, और फिर Spring 2022 जो लेटेस्ट अटैम्प्ट हुई है उससे। तो इन तीन MCQs को वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि on 27 February 2021 Bilal as owner of Bloodstone Sugar Mills entered into a contract with Amber Bakers to supply 1000 kgs of sugar on 5 March 2021 at rupees 70 per kg. On 3rd March 2021, government issued a notification directing sugar mills to sell all their output to the government at fixed rate of rupees 75 per kg. On the promised date of delivery, Bilal refused to honor the agreement. Uh, can Amber Bakers recover damages from BSM? तो क्या वो उससे डैमेजेस रिकवर कर सकते हैं? अब इसमें हमें ये समझने की ज़रूरत है कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं किया, तो क्या ये कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म ना करना एक ऐसी सिचुएशन थी जिसमें कॉन्ट्रैक्ट में परफॉर्मेंस एक्सक्यूज़ हो गई थी, परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं थी, कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो गया था, या एक ऐसी सिचुएशन थी कि कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज नहीं हुआ था और बिलाल की तरफ से जो रिफ्यूज़ल है वो बेसिकली ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट है। क्योंकि ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट होगी तो डैमेजेस रिकवर हो सकेंगे, और अगर कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो गया था किसी और रीज़न की वजह से तो फिर नहीं हो सकेंगे। यहाँ पर जो नोटिस आप देखें कि गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन इशू की है, जिसकी वजह से जो बिलाल है या ब्लडस्टोन शुगर मिल्स हैं वो ज़ाहिर बात है अब शुगर किसी और को नहीं दे सकते, उन्हें गवर्नमेंट को ही देनी होगी और गवर्नमेंट को उसी रेट पर देनी होगी। अब यहाँ पे 70 के जी और 75 पर के जी ये रेलिवेंट नहीं है। तो जब गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन आ जाता है तो वो लॉ की हैसियत रखता है और उस पर लॉ के मुताबिक इंप्लीमेंट करना होता है। तो अब किसी और को जो चीनी की सप्लाई करना, डिलीवरी करना, वो बेसिकली क्या हो जाएगा, सुपरवीनिंग इलीगैलिटी हो जाएगी कि लॉ के अगेंस्ट हो जाएगा। तो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो डिस्चार्ज हो गया है on the date of notification, इसलिए हमारा जो आंसर होगा वो होगा नो, कि डैमेजेस क्लेम नहीं हो सकते। लेकिन क्योंकि ये इम्पॉसिबल हो गया, इलीगल हो गया, तो ये वॉइड हो जाएगा। वॉइडेबल वाली बात नहीं है क्योंकि ये पार्टी के ऑप्शन पे नहीं है कि वो इसे कैंसिल करें या ना करें। ये तो अब लॉ बन गया तो अब पार्टीज़ के हाथ में नहीं है, दोनों पार्टीज़ के लिए कॉन्ट्रैक्ट अब इन्फोर्स करवाना पॉसिबल नहीं रहा, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं मॉडल पेपर में। अगर यहाँ पर आप नोटिस करें तो डेट्स और अमाउंट्स का ही फ़र्क है और बाकी सिमिलर नेचर का बिल्कुल क्वेश्चन है, जैसा हमने पिछला क्वेश्चन देखा था वही शुगर मिल वाली बात है, क्वांटिटी डिफरेंट है, डेट डिफरेंट है, रेट्स डिफरेंट हैं। तो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन इशू कर दिया था और उसकी वजह से चीनी किसी और को डिलीवर नहीं की जा सकती थी, तो एग्रीमेंट परफॉर्म नहीं किया जा सकता था ड्यू टू सब सुपरवीनिंग इलीगैलिटी। तो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है बल्कि कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो गया था, कॉन्ट्रैक्ट वाइड हो गया था, वाइड कॉन्ट्रैक्ट बन गया था on the date of notification. So option B correct होगा, जैसे लास्ट क्वेश्चन में देखा था। तो यहाँ पे नाम और डेट से फर्क है। तो अब हमारे पास क्वेश्चन है कि Maria borrowed rupees 500,000 from Aamir and promise to repay on fifth January 2022। She used the funds for giving loan to her brother Junaid. On the due date, Maria requested Amir to take payment directly from Junaid instead of her. यानी पहले जो कॉन्ट्रैक्ट है वो मारिया और आमिर के दरमियान है और मारिया ने पैसे जुनेद से लेने हैं। तो अब जो मारिया ने प्रपोज किया है वो क्या है कि आमिर जो है वो डायरेक्टली जुनेद से पेमेंट ले ले। Junaid promise to pay rupees five lakh to Aamir, इसका मतलब है मारिया ने रिक्वेस्ट किया तो मारिया की कॉन्सेंट है इस एग्रीमेंट में। जुनेद ने प्रॉमिस कर दिया कि वो आमिर को पे करेगा तो जुनेद की भी कॉन्सेंट है, और आमिर ने एग्री किया तो आमिर की भी कॉन्सेंट है। जब तमाम पार्टीज की कॉन्सेंट है तो बिल्कुल इसमें, अ, जो है पार्टीज चेंज हो सकती हैं। इसको हम novation with change of parties का कॉन्सेप्ट कहते हैं। तो if Junaid makes default then क्या होगा? अब सिचुएशन ये है कि इस सारे अरेंजमेंट के बाद मारिया और जुनेद के दरमियान का लोन भी ख़त्म हो जाएगा और मारिया और आमिर के दरमियान का कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म हो जाएगा, बल्कि एक अब कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा जो जुनेद और आमिर के दरमियान होगा, जिसके मुताबिक आमिर ने जुनेद से पैसे रिकवर करने हैं। तो अब अगर जुनेद डिफ़ॉल्ट करता है तो Aamir can claim 5 lakh from Maria, no, क्योंकि अब मारिया के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। Can claim 5 lakh from both Maria and Junaid, Maria के साथ तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। Aamir can not claim 5 lakh from Maria as there is no contract between them, ये बात ठीक है क्योंकि अब मारिया के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, उनसे कुछ भी क्लेम नहीं कर सकते। तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। लास्ट वन है कि Aamir can not claim 5 lakh from Junaid as Maria is the principal debtor. ये, अ, जो है एक तो Maria is not a principal debtor, ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी के अंदर कॉन्सेप्ट यूज होता है जो कि यहाँ पे रेलिवेंट नहीं है, और जुनेद से वो रिकवर कर सकता है। Aamir can recover from Junaid but not Maria. तो ऑप्शन सी जो है वाहिद करेक्ट स्टेटमेंट है आउट ऑफ द 4। तो ये हमारा आंसर होगा। And that's all for today. Have a good day.